नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा neet 2024 का क्वेश्चंस पेपर, फिर neet 2023 का क्वेश्चंस पेपर, neet 2022 का क्वेश्चंस पेपर एंड neet 2021 का क्वेश्चंस पेपर, ठीक है, जो कि रियल neet का क्वेश्चंस पेपर है। बेसिकली हमारा जो टारगेट है वो neet 2021 से लेकर के neet 2024 के क्वेश्चंस को काफ़ी अच्छे से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। बेसिकली आपको भी पता होगा कि, अ, रिसेंटली ही क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। तो बेसिकली हम एक, अ, मतलब कि 4-5 साल के जो भी क्वेश्चंस है उसको हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो हमने अब तक neet 2021 का टोटल ऑल ओवर biology के जितने भी क्वेश्चंस है वो सब हमने कंप्लीट कर लिया है 1 टू 7 पार्ट में, जो कि एक वीडियो 7 मिनट का होता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम 11 नंबर पार्ट को कंप्लीट करेंगे, 11 नंबर पार्ट को यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिसके इंटरनली हम neet 2022 के क्वेश्चंस पेपर को कवर करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने क्वेश्चन सीरीज को। So this is our questions, uh, number 1। ये जो इतने भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पे कराऊंगा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और, uh, मैंने एग्ज़ाम से पहले भी कुछ क्वेश्चंस कंप्लीट कराया था जहाँ से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस रिपीट हुए थे, आप वहाँ पे देख भी सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम स्टार्ट करते हैं सेक्शन नंबर ए से, जिसमें biology बॉटनी का क्वेश्चंस है जो कि neet 2022 का है, ठीक है। अब यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चंस कहा जा रहा है, which one of the following plant show vexillary activations and diadelphous stamen, ठीक है। तो आपको भी पता है कि डायडेल्फस स्टामिन का एग्जाम्पल क्या होता है, पाइसम सटाइवम, मतलब कि इसका राइट आंसर 2 हो जाएगा। Again the next question is productions of the cucumber, मतलब कि कुकुम्बर का जो प्रोडक्शंस होता है has increase manifold in recent year, मतलब कि like 1 to 10 years recently. And applications of which of the following phyto hormones has resulted in this increased yield, as, uh, the hormone is known as the produced and female flower in the plant. So एक हार्मोन होता है जो कि कुकुम्बर के प्रोडक्शंस को इंक्रीज करता है। The right answer is ethylene, ethylene is the hormone. Again फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which one of the following productions, मतलब कि यहाँ पे जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस्ड होता है सो प्रोड्यूस्ड नाइट्रोजन फिक्सिंग, मतलब कि एंटीबैक्टीरिया, जहाँ से neet 2021 में भी क्वेश्चन आया हुआ था। And nodules one of the root of the alnus, मतलब right answer is Frankia, Frankia is the right answer. Again फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। This is again next question, which one of the following is not a method of ex situ conservation, मतलब कि इनमें से कौन सा एक्स सिटू कंजर्वेशन के एग्जाम्पल्स नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली इन सिटू कंजर्वेशन के एग्जाम्पल हमें चूज करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जो कि एक्स सिटू कंजर्वेशन होता है, नेशनल पार्क जो कि इन सिटू कंजर्वेशन है, और हमें एक्स सिटू नहीं चूज़ करना, मतलब इन सिटू चूज़ करना है, तो इन सिटू नेशनल पार्क हो जाएगा। बाकी माइक्रो प्रोपेगेशंस, क्रायो प्रिजर्वेशंस और भी बहुत सारे एक्स सिटू के एग्जाम्पल होते हैं, जैसे कि, अ, जीन बैंक, पॉलन बैंक, ये सब, या फिर आप बोटेनिकल गार्डन वगैरह ले सकते हैं, ठीक है। नेशनल पार्क जो होगा वो एक्स सिटू कंजर्वेशन होगा। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे, given below the two statement, statement first and statement second, जो कि डिकम्पोजिशन से रिलेटेड है।
सो यहाँ पे क्वेश्चन है decomposition is the process. Decomposition एक प्रोसेस होता है, एक प्रक्रिया होता है जिसका इंटरनली क्या होता है, in which the detritus is degraded into the simple substances by the microbes and this is known as decomposition process, जिसका एग्जांपल बैक्टीरिया और फंगी आप ले सकते हैं। तो ये राइट आंसर है, मतलब कि करेक्ट स्टेटमेंट है। अगेन नेक्स्ट स्टेटमेंट कह रहा है डिकम्पोजिशन इज फास्टर, मतलब डिकम्पोजिशन जो प्रोसेस होता है वो फास्टर होता है if detritus rich and lignin in the chitin, मतलब कि डेट्राइटस जो प्रोसेस होता है वो फास्टर नहीं हो सकता, बहुत स्लो होता है, क्योंकि आपको भी पता है कि जब भी कोई डेड डिकेइंग प्लांट या फिर कोई डेड मानव शरीर होता है और उसको ख़त्म करने में बैक्टीरिया को काफ़ी टाइम लगता है, क्योंकि बैक्टीरिया बहुत छोटा होता है, स्मॉल होता है और वो बहुत धीरे धीरे उसको खाता है। So first statement is correct but second statement is incorrect, ये स्लो प्रोसेस होना चाहिए था, ठीक है। अगेन आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हाइड्रोकॉइल्ड कैराजिन। कैराजिन की जब भी बात आएगी रोडोफाइसी आप लगाएंगे, क्योंकि कैराजिन जो होता है ये एक प्रकार का पिगमेंट होता है और इसके कारण रेड आल्गी बनते हैं, ठीक है, मतलब रेड कलर आता है। अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the correct statement, set of the statement. Now the first statement is the leaflet of, uh, are modified into the pointed and hard turns the citrus and the bougainvillea. तो bougainvillea जो होता है वो एक leaflet modify नहीं करता, that is wrong statement. Again the next statement is axillary bud from the cylinder and spike, uh, spiral called coiled tendrils in the cucumber and the pumpkin. तो ये right answers है। अगेन फिर स्टेम इज फ्लैटेड, स्टेम जो होता है ये फ्लैटेड होता है और फ्लैशी होता है इन द एपोन्सिया देखा जाए तो, एंड मॉडिफिकेशन इसका जो होता है वो क्या परफॉर्म करता है, क्या फंक्शन को परफॉर्म करता है, तो वो लिप्स के इंटरनली फंक्शन को परफॉर्म करता है। ये भी स्टेटमेंट करेक्ट लग रहा है। Again Rhizophora show axillary upward, okay ठीक है, राइजोफोरा जो होते हैं वो एक्सिलरी देखा जाए वर्टिकली तो अपवर्ड होते हैं और ग्रो करते हैं रूट के इंटरनली, और उनका काम होता है हेल्प करना किस चीज़ के लिए, ऑक्सीजन फॉर द रिस्पायरेशन के लिए, ठीक है, तो this is also correct. Again the next question, next statement यहाँ पे है subradially grow stamens in the grasses and strawberry help in the vegetative propagation, so this is also correct. मतलब यहाँ पे स्टेटमेंट जो है बी सी एंड डी और ई ओनली करेक्ट होगा, ए जो है इनकरेक्ट है। अगेन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Again the next question is which one of the following statement can not be connected to the predations. तो प्रीडेशंस के लिए क्या स्टेटमेंट सही है? प्रीडेशंस में क्या होता है कि both interacting species are negatively impact, मतलब कि दोनों के दोनों निगेटिव भी होंगे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा, मतलब दोनों के दोनों निगेटिव नहीं, सॉरी पॉजिटिव होने चाहिए थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो निगेटिव कहा गया, मतलब ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं it help in the maintaining space diversity in the community, बिल्कुल सही बात है। It may lead to the extinction of species, ये भी करेक्ट है। It is necessarily by the nature and maintain the ecological balance, ये भी सही है, बट ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। अगेन मैचिंग का क्वेश्चन है, यहाँ पे मैग्नीज, मैग्नीशियम, बोरोन, आयरन दे सकते हैं आप। मैग्नीज के लिए आप मिला देंगे यहाँ पे function of the splitting and the water during the photosynthesis के प्रोसेस के माध्यम से। अगेन मैग्नीशियम जिसको हम activation of the enzyme in the respiration मिला सकते हैं, मतलब कि 4 3 2 and 1 is the correct option, ठीक है। अगेन नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे हमारा असर्शन रीजन का है। असर्शन कहा जा रहा है यहाँ पे पॉलीमरेज चेन रिएक्शन पीसीआर जो होते हैं used in the DNA amplification, सही बात है। उसके बाद नेक्स्ट है the amplicillin is resist gene used in the selectable marker check information, तो ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है, मतलब कि दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। बट ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, वो एम्प्लिसिन रेसिस्ट को आ, क्या नहीं कर रहा, वो यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रहा, बिकॉज ऑफ दैट कि ये चैप्टर नंबर 11 का है, ये चैप्टर 12 का है, जो कि आपके बायोटेक्नोलॉजी प्रोसेस एंड प्रिंसिपल से रिलेटेड है, ठीक है। और एक है एप्लीकेशन का, तो ये इसको आ, क्या नहीं कर रहा, यहाँ पे इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, इसीलिए the right answer is both assertion and reason are correct but reason is not correct, explanation of A, ठीक है। So this is the question series, ठीक है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं एंड अब तक हमने जितना भी क्वेश्चंस किया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए थैंक यू।